सो है दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपने लोन को जो ईएमआई होती है वो आप फ़ोनपे से कैसे पे कर सकते हैं। दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपका भी होम क्रेडिट से लोन चल रहा होगा, अगर personal loan, car loan, auto loan, business loan, home loan, जो भी आपका अगर होम क्रेडिट से लोन चल रहा है, उसका ईएमआई जो होता है, हर महीने की जो ईएमआई आती है वो कैसे आप पे कर सकते हैं। तो आपको सिंपल सा क्या करना है, अपने फ़ोनपे को ओपन करना है। यहाँ पर चलिए हम फ़ोनपे को ओपन कर देते हैं। ओपन करने के बाद में यहाँ पर अब आपको क्या करना है, आपको अपना जो भी लोन का ईएमआई पेमेंट करना है उसमें आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे रिचार्ज एंड पे बिल्स लिखा हुआ है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसको आपको यहाँ पे देखना है कि लोन रीपेमेंट दिख रहा है क्या कहीं। तो आपको अगर दिख रहा है तो ठीक है, नहीं दिख रहा है तो आप सी आल पे क्लिक कर लेंगे। सी आल पे जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में यहाँ पे सारी चीज़ों का आ, सारी चीज़ यहाँ पे आ जाएंगे कि जैसे जो भी आपका है वो सब चीज़ें आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फाइनेंशियल सर्विस एंड टैक्सेस, मतलब कि आपका जो फाइनेंशियल का, जैसे मान लीजिए कि आपने अगर कोई फाइनेंस कराया, मोबाइल फाइनेंस कराया, लैपटॉप फाइनेंस कराया या फिर गाड़ी फाइनेंस कराया, कुछ भी फाइनेंस करवाया, तो उसका जो पेमेंट होता है, लोन रीपेमेंट होता है, उसको आपको भरना पड़ता है हर महीने की ईएमआई। तो आपको क्या करना है, लोन रीपेमेंट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर ढूंढना है आपके बैंक। अब जैसे मान लीजिए कि मैंने अभी होम क्रेडिट के बारे में बता रहा हूँ, तो यहाँ पे होम क्रेडिट क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है loan account number and contract ID. दो चीज़ होती है, जब आप एक तो कॉन्ट्रैक्ट आईडी एक होती है कि जब आप गाड़ी फाइनेंस करवाते हैं तो वहाँ से मिलता है, और या तो जब जिस बैंक से आप फाइनेंस करवाते हो उस बैंक आपको, वो बैंक आपको एक लोन अकाउंट नंबर बना के देती है। तो यहाँ पर तो देखिए, चलिए हमने ऑलरेडी इसे आ, मतलब होम क्रेडिट से लोन लिया है और लोन लेने के बाद में मैंने उसका ईएमआई भी पे किया है। तो चलिए मैं आज आपको पे करके भी दिखा देता हूँ कि कैसे आप ईएमआई पे कर सकते हैं होम क्रेडिट का। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे लोन अमाउंट भरना है। लोन अमाउंट भरने के बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, जो कि मेरा होम क्रेडिट का जो ये आ, लोन अकाउंट नंबर है, ये देखिए four two zero four two seven, बाकी उसके आगे का जो नंबर है तो वो सब देखने को मिल रहा है। और उसके बाद में यहाँ पे डिटेल में देखेंगे तो यहाँ पे नाम है और नाम के नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो हमारा अमाउंट है, अमाउंट यानी कि इतना अमाउंट हमें भरना है एक हज़ार एक सौ तिरानवे रुपये। तो बट हम अभी आपको डेमो दिखा रहे हैं तो एक हज़ार एक सौ तिरानवे रुपये मैं नहीं भरूंगा, यहाँ पे मैं दस रुपये पे करके, यहाँ पे चलिए मैं दस रुपये पे कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पे दस रुपये जैसे हम पे करेंगे तो पे करने के बाद में यहाँ पे आपको अपना पे करने के ऑप्शन पे क्लिक करना, क्लिक करने के बाद में आपको अपना पिन डालना है। पिन डालने के बाद में आपका जो अमाउंट है वो पे हो जाएगा। ट्रांजैक्शन आईडी, यूटीआर नंबर जो भी होता है वो आपके मोबाइल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं पे नहीं करूँगा, because मैं अभी जब पे करूँगा तो वो रूल्स जो होता है वो मिस हो जाएगा, तो मिसअंडरस्टैंड हो जाएगा, तो इसकी वजह से मैं करूँगा नहीं। तो जब इसकी ईएमआई की डेट होगी तभी मैं करूँगा। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, बेल बेल आइकन को ऑन कर लीजिए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोगों को पता चले कि कैसे ईएमआई को पे करना होता है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.